शेरके बिजनगर रोड बाइपास से लेकर बाइला की ओर जाने वाली करीब 6 किलोमिटर लंबी सड़क प्रशाशनी कुदासींता की भेर चर गई है प्रशाशन की ओर से उक्ति सड़क की ओर ध्यान नहीं दिये जाने के कारण वर्तमबान में यह सड़क खड़ों में तब्दिल हो गई है हालात यह है कि सड़क में खड़ों की बजाए खड़ों में सड़क दिखाए देने लगी है सड़क में इतने खड़े हो रखे हैं कि वाहन चालक तो क्या पैदल रहागीरों का चलना भी दूबर हो रखा है मालूम हो कि शहर के विजननगर रोड से सेदरिया इसे तुपकारागार के सामने से बाईला तक जाने वाली 6 किलोमेटर लंबी सड़क विगत लंबी समेशे शदिग्रस्त हो रखी है शदिग्रस्त सड़क के कारण कई बार दो पहिया वाहन चालक दुरगटना का शिकार हो जाते हैं शेतरवासों ने बताया कि उग्ति सड़क शहर के बार संख्या 48 के शेतर अधिकार में आती है सोले कर कई बार नगय परशित प्रशाशन के था विधायक शंकर सिंग रावत को भी अवगत कर आया किया है बावजूत इसके इस सड़क की अब तक सुद नहीं ली गई है शेतरवासी अजमलत था महभूब खान आधिने प्रशाशन से शटिग्रस्त उक्ति सड़क को दुरुस्त करवाने की मांगी है और पार्शाशन को बोल बोल के प्रेशान हो लिए के वार धर्णा भी दे लिया लोगे लेकिन अभी तक कोई सुनई नहीं हो रही है प्रशाशन के बीच में चे क्लोमेटर के डिस्टेंस पड़ता है उसमें पूरे रोड में ऐसी आलत है कि रोड कम और खड़े जादा इसमें गाडिया जो भी बाइक वगएरा कर बार रात को गाडिया अन्मिलेंस हो जाती है खड़े प्रोपर दीखने ना दीखने के वज़े से कई बार मेला है जो हमारे कई बार बीच में एक्सिडेंट होके निच्चे भी गर गएते अभी दो दिन पहले अमारे ये अपने बेरव मेरा अज वी तू मेरा कल वी तू हर मुश्किल दा हल वी तू गुरु नानक जैनती के शुप अफसर पर पीपीएस पेराडाइज गार्डन अजमेर रोड वे पीपीएस ओट और उदेपु रोड ब्यावर के भुपेंदर पाल सी वे हर्जित सिंग स्वलू जारुप मनी भाई के ओर से आप सभी को गुरु नानक जैनती की हर्जित शुप काम ना वे पताई